हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं एहतेशाम आपके साथ मेरा YouTube channel GH Knowledge Pro में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है 2021 बोर्ड एग्ज़ाम आपका जो है हर सब्जेक्ट 80 मार्क्स होने वाला है और आपको जो ढाई घंटा समय था अब जो है दो घंटे में आपको सारे सवाल के जवाब देने हैं। ऐसे में 50 मार्क्स मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, तो हम कोशिश करेंगे इस 50 मार्क्स से हमको जो है 49 नहीं 50 ही रखने हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें पढ़ाई करनी बहुत ज़रूरी है और उसके साथ साथ जो है हर दोहे को समझना, जैसे हम आज हिंदी के विषय में आलोचना करेंगे, हर दोहे को समझना, पद को समझना, कविता को समझना, जो भी हो। और इसके साथ साथ प्रैक्टिस जो है बहुत ही अहम है। प्रैक्टिस जैसे बोलते हैं ना, practice makes a man perfect, तो बहुत ही ज़रूरी है हमारे लिए। तो हम कोशिश करेंगे हर विषय से जो है, हर टॉपिक से जो है कुछ 10-20 क्वेश्चन ऐसे 30 क्वेश्चन ले लें, जिसका प्रैक्टिस करने के बाद हमें जो है एक आदत सी बन जाए और एग्ज़ाम में कोई परेशानी ना हो। तो आज हम कबीरदास, कबीरदास के तीनों दोहे को आप पढ़े होंगे, समझे होंगे। अगर नहीं पढ़े हैं, समझे, तो मैं डिस्क्रिप्शन पे मेरा वीडियो लिंक डाल दे रहा हूँ, आप डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके तीनों दोहे की व्याख्या को देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम आलोचना करने जा रहे हैं आज कबीरदास के कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पे हम आलोचना करेंगे, पूरी तरह से व्याख्या करके आपको सभी सवाल के जवाब समझाऊंगा। बस वीडियो को अंत तक देखते रहना। फर्स्ट क्वेश्चन है, सांच के बराबर क्या नहीं है। कबीरदास का पहला दोहा है, सांच बराबर तप नहीं, झुंड बराबर पाप। तो सांच के बराबर यानी सांच, इसका खड़ी बोली रूप जो है सच है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है सांच का खड़ी बोली रूप, तो सांच का खड़ी बोली रूप जो है सच। तो सांच के बराबर क्या नहीं है, सांच बराबर तप नहीं, तप का अर्थात है तपस्या, नेकी, ठीक है। तो सांच के बराबर जो है तपस्या नहीं है, सांच के बराबर क्या नहीं ना, सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। वैसे ही झूठ के बराबर जो है पाप, झूठ जो है सबसे बड़ा पाप है, ठीक है। तो दूसरा नंबर देखिए, किसके बराबर तप नहीं, पढ़े हैं सांच बराबर तप नहीं। तीसरा नंबर है झूठ के बराबर क्या नहीं, झूठ बराबर पाप, यानी झूठ जो है सबसे बड़ा पाप है। कबीरदास बोलते हैं सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप, सच के बराबर तपस्या नहीं है, वैसे झूठ के बराबर भी पाप नहीं है, यानी झूठ जो है सबसे बड़ा पाप है, इसलिए हमें कभी झूठ नहीं बोलने चाहिए। जाके फिर नेक्स्ट देखते हैं चौथे नंबर क्वेश्चन पर। चार नंबर क्वेश्चन देखिए, धीरे धीरे क्या होता है। तो कबीरदास बोलते हैं धीरे धीरे रे मना, धीरे धीरे सब कुछ होए। हर काम जो है हमें धीरज रख के करना चाहिए, हमारे मन में पेशेंस होना चाहिए, धैर्य होना चाहिए। तो धीरे धीरे क्या होता है, सब कुछ, हर काम हो जाता है, ठीक है। पाँच नंबर देखिए, ऋतु आने पर पेड़ में क्या लगते हैं। तो कबीरदास के दोहे के अनुसार ऋतु आए फल होए, ठीक है, यहाँ पर आंसर फल होगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, फूल बिछाने वाले को क्या मिलता है? तो फूल बिछाने वाले को, यहाँ पर देखिए इस दोहा है कि जो तो को कांटा बुए ताही बोए तू फूल, तो को फूल को फूल है बाको है त्रिशूल, यानी तेरे रास्ते में तेरे पथ में जो कांटा डालता है, इसका अर्थ ये मत समझ लेना कि कांटा ही डालना, यानी जो तो को कांटा बोए यानी जो तेरी बुराई सोचता है, ताही बोए तू फूल यानी तू उसकी भलाई सोचनी चाहिए। अगर तू भलाई सोचेगा तो तेरा भला ही होगा। तो फूल बिछाने वाले को क्या मिलता है? फूल बिछाने वाले को क्या मिलता है ना, फूल बिछाने वाले को फूल ही मिलता है, सब कुछ होता है। कैसे? कबीरदास बोलते हैं धीरे धीरे रे मना, अपने मन को समझाते हुए कि धीरे धीरे सब कुछ होता है। मैं आपको बता दूं सबसे पहले कि ये तीनों दोहे कबीरदास हो, सूरदास, रहीम, जिसके भी आप दोहे को सबसे पहले याद करना। अगर दोहा याद होगा आपको कोई भी सवाल के जवाब देने में आपको किसी तरह की दिक्कत नहीं होंगे। देखिए आठ नंबर प्रश्न, पेड़ में फल कब आते हैं? पेड़ में कब जो है फल आते हैं? वहाँ कबीरदास के दोहे के अनुसार ऋतु आने पर ही पेड़ में फल आते हैं, और हमें पता है कि ऋतु आने पर ही पेड़ में फल आते हैं। चाहे पानी कितना भी सिंचाई कर दो, जितना भी पानी दे दो, लेकिन मौसम से पहले फल नहीं आता। ऐसे सफलता जो है एक समय होता है, लेकिन इसके लिए जो आपको शर्त क्या है, कोशिश करनी पड़ेगी। अगर आप ऐसे ही पानी देना छोड़ दें पेड़ मर ही जाएगा। तो आपको जो है सफलता पाने के लिए कोशिश करनी पड़ेगी और समय आने पर आपको सफलता जरूर मिलेगा। नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, झूठ की तुलना किसके साथ की गई है? तो झूठ की तुलना हम जानते हैं कि साँच बराबर तप नहीं, यानी सच की तुलना तपस्या से, और झूठ बराबर पाप, यानी झूठ की तुलना जो है किसके साथ की गई है, पाप के साथ की गई है। जो झूठ बोलता है उसके बराबर कोई पाप नहीं होता। दस नंबर क्वेश्चन देखिए, सौ घड़ा पानी सींचता है। यहाँ पर क्वेश्चन कौन सौ घड़ा पानी सींचता है? तो हम जानते हैं माली सींचे सौ घड़ा ऋतु आए फल हुए। तो यहाँ पर आंसर होगा माली। माली नहीं, ये जो है इसका स्त्रीलिंग रूप है। माली शब्द का स्त्रीलिंग रूप जो है मालिन है, ठीक है। तो ग्यारह नंबर प्रश्न, सांच की तुलना किसके साथ की गई है? बहुत ही आसान है। सांच की तुलना, सांच यानी सच, मैं पहले बताया था सांच का खड़ी बोली रूप क्या है, सच है। तो सांच की तुलना किसके साथ की गई? यहाँ पर तपस्या के साथ की गई है, तप के साथ की गई है। देखिए बारह नंबर, बारह नंबर प्रश्न, अच्छे फल पाने के लिए क्या करना होता है? नंबर एक ऑप्शन दिया है बुरा काम करना होता है, बिल्कुल नहीं, बुरे काम करेंगे तो कर्म के अनुसार फल तो अवश्य मिलता है, जैसे करनी वैसे भरनी, ना माने तो करके देख। तो कर्म के अनुसार जो है फल मिलता है, बुरे काम करने से अच्छा फल नहीं मिलेगा। अच्छा फल पाने के लिए हमें जो है अच्छे काम करने पड़ेंगे। तो बी नंबर राइट आंसर, ठीक है। तो तेरह नंबर प्रश्न देखते हैं, कबीर के दोहे में आप शब्द का अर्थ क्या है? कबीरदास ने कहा कि सांच बराबर तप नहीं, झुंड बराबर पाप, जाके हृदय सांच है ताके हृदय आप। जिसका हृदय सच होता है, स्वच्छ होता है, निर्मल होता है, उसके हृदय आप, ताके हृदय आप, ता मतलब उसके, ताके मतलब उसके, ताके हृदय आपका मतलब यहाँ पर है ईश्वर, यानी जो सच बोलता है उसका हृदय निर्मल होता है और निर्मल हृदय में कौन विराजमान करता है? ईश्वर विराजमान करते हैं। चौदह नंबर, माली कितने घड़े पानी, माली सींचे सौ घड़े, ऋतु आए फल हुए, बहुत ही आसान है, सौ घड़े, ठीक है। कबीर की वाणी किस ग्रंथ में संग्रहित है? एक क्वेश्चन अक्सर आ जाता है, तो आपको पता है कि कबीरदास का ग्रंथ जो है वो है बीजक, ठीक है। सूरदास सूरसागर का, रामचरितमानस तुलसीदास का। तो कबीर की वाणी जो है वो बीजक नाम के ग्रंथ में संग्रहित है। सोलह नंबर क्वेश्चन, किसको अच्छा फल मिलता है? तो अच्छे काम करने वालों को ही अच्छा फल मिलता है। दूसरों के रास्ते पर कांटा बोने वाले को अच्छा फल नहीं मिलता, दूसरों की बुराई करने वाले को नहीं मिलता, बुरे काम करने वाले को नहीं मिलता। तो अच्छा काम तो को फूल को फूल है, बाको है त्रिशूल के तुझे, तू अगर अच्छा काम करता है तो तुझे जो है तो को फूल को फूल है, तो तेरे साथ भी अच्छा ही होगा। तो हमें हमेशा जो है दूसरों की अच्छाई सोचनी चाहिए। किसको अच्छा फल मिलता है न अच्छे काम करने वालों को ही अच्छा फल मिलता है। सत्रह नंबर प्रश्न, जाके हृदय सांच है ताके हृदय आप, इस पंक्ति में आप शब्द का अर्थ क्या है? जिसका हृदय स्वच्छ होता है, जो हमेशा सच बोलता है उसका हृदय स्वच्छ होता है, निर्मल होता है, और उस हृदय में कौन विराजमान होते हैं? ईश्वर, ठीक है। तो जाके हृदय साच है ताके हृदय आप, यहाँ पर आप शब्द का अर्थ जो है इस पंक्ति में आप शब्द का अर्थ है ईश्वर। अठारह नंबर प्रश्न, जिसके हृदय में सांच है उसके हृदय में कौन रहते हैं? ईश्वर रहते हैं, ठीक है। उन्नीस नंबर प्रश्न, जो तेरे रास्ते पर कांटा बोता है तुझे उसके लिए क्या करना चाहिए? बहुत ही सिंपल है, जो तो को कांटा बुए ताही बुए तो फूल, उसके रास्ते पर हमें जो है फूल डालना चाहिए। यानी फूल, यहाँ पर कांटा और फूल का अर्थ है भलाई और बुरा। क्वेश्चन नंबर बीस, अच्छे काम करने वाले को कैसा फल मिलता है? तो को फूल को फूल है। जो अच्छा काम करता है उसे कैसा फल मिलता है? अच्छा ही फल मिलता है। कबीरदास बोलते हैं चो तो को फूल को फूल है बाको है त्रिशूल, जो खराब काम करता है उसे खराब रिजल्ट मिलता है। तो अच्छे काम करने वाले को कैसा फल मिलता है? अच्छा फल मिलता है। बुरे काम करने वाले को कैसा फल मिलता है या बुरे काम करने वाले को बुरा फल मिलता है। इस दोहे का तीनों दोहा, सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप, जाके हृदय सांच है ताके हृदय आप, और दूसरा तीसरा धीरे धीरे मना, जो भी तीनों दोहे का अगर आपको वीडियो नहीं मिला है, आपको कोई भी डाउट है, मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दे रहा हूँ, आप वहाँ पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। आप सोचते रहे होंगे डिस्क्रिप्शन कहाँ है, जहाँ पर वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे एक एरो मार्क है राइट साइड पे, आप एरो मार्क पे क्लिक कीजिए तो आपको डिस्क्रिप्शन खुल जाएगा, वहाँ पर लिंक है कबीरदास के दोहे का, आप क्लिक करके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, तो को फूल को फूल है बाको है त्रिशूल, इस अधूरी पंक्ति के रचयिता कौन हैं? हम जानते हैं इस अधूरी पंक्ति के रचयिता कबीरदास हैं। ठीक है, तो ये कबीरदास का दोहा है, आपको दोहा याद करना है। ठीक है, दोहा याद करेंगे तभी ये जो है प्रश्न के उत्तर देना आपको बहुत ही आसान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 23, धीरे धीरे रे मना धीरे धीरे सब कुछ होए, इस पंक्ति में प्रयुक्त मना शब्द का अर्थ क्या है? तो कबीरदास यहाँ पर कहते हैं धीरे धीरे रे मना धीरे धीरे सब कुछ होए, अपने मन को समझाते हैं। तो यहाँ पर जो है धीरे धीरे रे सब, धीरे धीरे रे मना धीरे धीरे सब कुछ हुए, मना शब्द का अर्थ जो है मन है। क्वेश्चन नंबर 24, कबीर के अनुसार बुराई करने वाले के साथ कैसा सलूक करना चाहिए? कबीरदास कहते हैं कि जो तो को कांटा बोवे ताही बोए तो फूल, जो तेरे रास्ते में कांटा डालता है अर्थात जो तेरी बुराई करता है, जो तेरी बुराई करता है ताही बुए तो फूल, तू जो है उसके साथ अच्छा कर, उसकी अच्छाई सोच। तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, भलाई करनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 25, जो तो को कांटा बुवे का अर्थ क्या है? जो तेरे रास्ते में कांटा बोता है, यानी जो तेरी बुराई चाहता है, जो तेरी बुराई करता है। तो इसका सही आंसर होगा बी नंबर, जो तेरी बुराई करता है। 26 नंबर प्रश्न, माली सींचे सौ घड़ा, इस पंक्ति आपको पता है, इस पंक्ति के कभी-कभी ऐसा सवाल आता है, एक पंक्ति दिया होगा अधूरी कोई पंक्ति और पूछा होगा कि इसके रचयिता कौन है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको दोहा याद रखना है। कबीरदास हो, रहीम हो, तुलसी हो या फिर सूरदास के पदों आपको याद रखनी है। ऐसा ऐसा कभी अधूरी पंक्ति जैसे माली सींचे सौ घड़ा, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? कबीरदास इस पंक्ति के रचयिता हैं। क्वेश्चन नंबर 27, 27 नंबर प्रश्न, तो को फूल को फूल है बाको है त्रिशूल, हम दोहे में पढ़े हैं, तो को फूल को फूल है बाको है त्रिशूल, इस बॉक्स पे क्या होगा? त्रिशूल। 28 नंबर प्रश्न, तोकू, यहाँ तोको होना चाहिए। तोको का अर्थ क्या है? तोको का अर्थ है तुझको। तोको फूल को फूल है, तुझको, तू अगर दूसरे की भलाई करता है तेरे भी भलाई है। तोको फूल को फूल है, तोको का अर्थ है तुझको। उनतीस नंबर फल, उनतीस नंबर प्रश्न, फल पाने के लिए किसका इंतजार करना पड़ता है? ऋतु आए फल हुए। हम पढ़े हैं वहाँ पर दोहे में कि माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। तो फल पाने के लिए किसका इंतज़ार करना पड़ता है? मौसम, यानी ऋतु का इंतज़ार। कभी-कभी ये चार ऑप्शन पे ऋतु नहीं होता है और उसकी जगह होता है मौसम, तो आपको मौसम पे ही टिक लगानी है। टिक तो नहीं, आपको डार्क सर्कल करने हैं अपने ओएमआर में। फल पाने के लिए किसका इंतज़ार करना पड़ता है? मौसम का या ऋतु का इंतज़ार करना पड़ता है। नेक्स्ट देखिए तीस नंबर प्रश्न, धीरे धीरे रे मना, इस पंक्ति में कबीरदास ने मन को क्या धारण करने का उपदेश दिया है? धीरे धीरे रे मना, धीरे धीरे सब कुछ हुए। अपने मन को समझाते हुए कबीरदास ने यहाँ पर क्या संदेश दिया है कि हर काम धीरे धीरे होता है, तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए? न, हमें धीरज रखनी चाहिए। धीरे धीरे रे मना, इस पंक्ति में कबीरदास ने मन को क्या धारण करने का उपदेश दिया है? यहाँ पर धीरज धारण करने का उपदेश दिया है। तो ये थे तीस क्वेश्चन और जिसका हमने आलोचना किया। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। ऐसे ही प्रश्न और उत्तर आपको प्रैक्टिस कराते रहेंगे। अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी सब्सक्राइब कीजिए और साइड में बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन क्लिक करें, जिसके द्वारा क्या नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच सकेगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका शुक्रिया। अगर अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया, एक लाइक करके ही जाना। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।